अलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टी डॉली, मैं हूं कनिशका, आज मैं आपके लेकर आई हूँ काजु कतली, यह रक्षा बदन स्पेशल है, यह तीन चीजों से हम बनाएंगे, और यह ख़र में आप बहुत ही कम खर्च में बना सकते हैं, इसे बनाने से पहले अगर आपने जाना तो सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बैल को भी आउन कर देजे, इसे बनाने के लिए आपको चाहिए, डाइसो ग्राम काजु और हाफ कप शुगर और टूठी टेबिस्पून देशी की, सबसे पहले हम काजु को मिक्सी में पीस लेंगे, इसे हमें थोड़ थोड़े करकर ही पीसना है, इसे हमें एक साथ नहीं पीसना है, इसे पीसने का एक तरीका है, इसे आपको रोग रोग कर ही पीसना है, लगाता नहीं पीसना है, एक साथ लगाता पीसने से इसमें जो ऑईल है, वो निकल जाएगा, और ये प पेस्ट बन जाया है वहां में पेस्ट नहीं हमें इसका पाउडर चाहिए है आप जिस तरीके से देख रहे हैं मैं इसे रोक रोक करी पीस रही हूं अब देखें मैं इसमें बाखी क्या ओवब गाजु एड़ कर रही हूं इसे हम थोड़े थोड़े कर रही है तब ही हमारे अच्छा पाउडर बनेगा आप इसे निकालकर शेक कर लिजी यह स्पून की हल्प से भी आप इसे सही कर सकते हैं अब हम इसे चान लेंगे ताकि जो बादीक वाला पाउडर देखें नीचे आजाए और मोटे मोटे जो टुकड़े हैं गाजु के ओपर रह जाए और उससे हम तुबारा पीस लेंगे अजिए चनी से प्राव्डम होगे ती तो मैंने मोटे छेटवारी चनी का यूज किया है और यह देखिए मैंदा और अच्छी से चान लिया है और यह मोटे मोटे गाजु के तुकड़े हमादे रहे गए है यह देखिए हमारा गाजू का पाउदर रेडी हो गया है वैसे मैंने बहुत ही अच्छी से चान लिया है अब हम गैस पर कड़ाई लखेंगे इसमें हाफ कप चीनी ला लेंगे और वनफोर्थ कप हम इसमें पानी दालेंगे जितनी चीनी ले रहे हैं उसका आदा हम इसमें पानी लेंगे और इसे हमें हाई फ्लेम पर पकाना है जब तक हमारे चीनी दोलना चाहे देखिए हमारे चीनी रेडियो चुकी आप मैं इसमें राजू का पाउडर में कर रही हूं और इसे हमें लो मीरियम फ्लेम पर ही पकाना है इसे हाई पर नहीं पकाईएगा नहीं तो क्या होगा यह बैटर पेस्ट जो है हमारा बहुत चल्दी काड़ा हो जाएगा और पर हमारा मिक्श्चर सूखने लगता है और आपकी जो काजू कदली है वो टाइट हो जाएगी तो इसे आप लो मीडियम फ्लेम पर ही पकाते रहेंगे अब मैं इसमें टू डेबल स्पून की एड़ कर रहे हूं इसे हुआ लगाता चलाते रहें हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर ही पकाना हिया आद करें अब कि अमारे मिठाई बहुत जादा ख़ाभ हो जाएगी अब भी जलाते चोलाते रहेंगे चो अब कर नहीं है तो अमारा प्रम बटेश चीबकता जाएगा यह देखिए हमादा पेस्ट पुला मिश्चा एक तरफ होता चाहता है तब तब यह बन रहा है हम इसको प्लेट में गीस से आइलिंग कर देते हैं अब हम देखते हैं हमारे बैटर कितना रेडी हो चुका है अगर यह मिक्स्टर आपके हाथों में चिपक नहीं रहा है तो इसका मतलब है आपका मिक्स्टर रिडी हो चुका है अगर अच्छे पकड़ा तो अभी उसे और टाइम लगेगा पकने में इसे हमने निकाल दिया हमने प्लेट में जिसमें में विसी की लगा के दखा हुआ था और इसे आपको ऐसे ही नहीं छोड़ना है थंडा होने के लिए इसे आपको चलाते जाना है अब यह थोड़ा गदम है कि हम इसको हाथों से टच नहीं कर सकते हैं आप स्पून के हैं इसे करते चाहिएगा अब यह देखे ठंडा हो चुका है मैं इसे हाथों से टच कर सकते हूं आप इसे एक फ्रोल बाल बनाने हैं वह ऐसे हम अच्छे से बेलेंगे हम अब यह देखे पाटापि पर यह पाटापि कोच पर दूमें गीलगा देदेए अब इसे हम इसे लगा देंगे और हम इसके उपर भी थोड़ा सा की लगाएंगे इसके बाद हम इसे बेलेंगे आप इसे बेलते चाहिएगा और इसमें आप साइस जो गाजू गदली का होता है वो चेक करते रहीएगा कि जिस साइसे गाजू की परफी होती है उसी साइस तक आपको जो बेलते हुए पहुचाना है इसको आप हर एंगल से बेलिएगा इसको आपको स्क्वैर में बेलना है स्क्वैर में बेलने से आपकी काजू गदली बहुत सही शेप में कटेगी यह देखी में चेक कर रहे हूं हमारा जो साइस है उस साइस के रेडी हुई है कि नहीं अब इस थालका साइसे और एक तरफ से करने की ज़वदत है यह हमारा साइशी बात चुका है आप बटर भी पहटा देंगे नाइफ के हैप से हम इसके साइट के जितने भी जो अलग है इसे हम कट कर देंगे यह देखे कितने हमारी स्मूल और कितने अच्छे से फोल्ड हो रही है बिल्कुल बाजार जैसी का जुकतली आपको एक खाने को मिलेगी आप इसे जरू ट्राय करिएगा इसे हमें चाव दरफ से स्क्वार शेप में देते हुए कट करते जाना है द्रैक्स्टाम ने करकियों से आप ऐसे भी खा सकते हैं और आप सर्फ करने के लिच्छी डिजाइन की शेमिस में आप ऐसे निकाल सकते हैं आप देखते हैं मैं किसी तदस इसमें लाइंस दे रहे हुए हमें इसी तदस इसमें कट करते जाना है कुए सबस्साइब कि भूचा टूए भूची बूचाए हूए पीजाब्स कर्ट ए्या थचान आपया हुआ तरफ भीजाओ जाफू सचान हो ताक इस्याबजा नहीं है जान्दी का वॉक लगा सकते हैं जैसा की बजार में लगा हुआ आता है मेरे पस पो अभी अविलेबल नहीं था तो मैं ऐसे इसे इसाफ करूँगी यह देखिए इसका शेप बिल्कुल मार्केट जैसा है और टेस्ट पूरा मार्केट जैसा है तो आपको यह जैसे पसाना आय होगी मेरे सपी भाइबाय बैनों को हैयपी लक्षा बनन्नक हैंद एंपि इनडिपेंदे जै मेरे चैनल दीडौब जब्र बशस्क्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिये रख्शा बंनका मौका है और इंडिपेंड अधियों को यह हो एंट क।